पुपड़ा जिले में आशा वर्कर्स यूनियन दुवारा एक जोरदार प्रदर्शन किया गया जसमें इन वर्कर्स ने सरकार से उनके वेतन में धरोतरी की मांग की आशा वर्कर्स के अनुसार वो पिछले 10 सालों से विभाग से जुड़ी हैं और इमानदारी से काम कर रही हैं लेकिन इसके बावजूद उन्हें पूरे वेतन नहीं मिलते आशा वर्कर्स यूलियन ने सरकार से उन्हें हर महीने बेतन देने की मांग की है और अगर उनकी मांग पुरी नहीं होती तो उनका प्रोदर्शन जारी रहेगा वक्त इंडिया के लिए स्रिनगर से एजाज डाथ इसलिए प्रोटेश्ट करती है हमें 10 साल होगी ऐसी मन्तिली पेइमेंट 18,000 होने चाहिए जब तक हमारे डिमांड पूरी हो जाए तब तक हम ऐसी ही रहेंगे हम जज़ा जारी रखेंगे